Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं मनुष्य में रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव एवं परजीवी। और इसके साथ जो इसके बाद के जो रिलेटेड जो टॉपिक है वास, उसके बाद ये वीडियो आएगा, तो आप लोग देखिए पूरे वीडियो को ध्यान से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैंने एक और वीडियो अपलोड कर दिया है, टीका कितने प्रकार के होते हैं या कॉन्सेप्ट ऑफ वैक्सीन क्या है, वैक्सीन की अवधारणा क्या है, ये हिंदी में ही किया जा रहा है क्योंकि बहुत सारे बच्चों के हिंदी में रिक्वेस्ट आ रहे हैं। मैं कोशिश करूँगी कि इसको इंग्लिश में भी आप लोगों को बता सकूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि मनुष्य में रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव एवं परजीवी, pathogens and parasites causing human disease. हम लोग जैसे प्राचीन समय से क्या जानते थे कि यदि किसी व्यक्ति को रोग हो गया, किसी को कुछ प्रॉब्लम हो रहा है शरीर में, तो हम लोग क्या जानते हैं कि पहले के लोग ऐसे बोलते थे कि उनको किसी चीज़ का श्राप हुआ है, किसी कर्मों का फल भुगत रहे हैं, किसी इसलिए उनके शरीर में इस तरह की रोग आ रहे हैं। पर क्या एक साथ आप देख रहे हैं कि एक साथ बहुत सारे जो पैंडेमिक चल रहा है, एपिडेमिक चल रहा है, तो क्या वो सारे रोग, सारे जो लोग थे वो सब वैसे ही थे जो श्राप के कारण श्रापित हुए हैं? ऐसा है क्या? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि साइंस हमें कहता है कि जो रोग जो उत्पन्न कर रहे हैं वो हमारे एनवायरनमेंट में ही है और प्राचीन समय से भी थे और आज भी हैं, पर यही बशर्ते कि आज संख्या उनकी ज़्यादा बढ़ती जा रही है हमारे खुद के डेली लाइफ स्टाइल की वजह से। तो इन सब चीज़ों को कम कैसे किया जाए? इन सब चीज़ों को कम करने के लिए हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना होगा, ऐसे भोजन लेना पड़ेगा, ऐसे इन्वायरमेंट में रहना पड़ेगा। इस तरह से हमारी जो हम लोग अपने शरीर के प्रति थोड़े से सचेत रहेंगे तो बीमारियाँ भी कम होंगी, ठीक है। तो सबसे पहले होता है क्या कि रोग किसे कहते हैं? जो शरीर की संरचनात्मक, यानी कि जो उनकी क्रियात्मक क्रियाओं को, जो जो क्रियाएं चल रही है, जो शरीर में जो संरचना भगवान ने हमें बना के दी है, तो वो उसका जो स्वास्थ्य बिगड़ता है समय के साथ साथ, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? उसे रोग कहते हैं, ठीक है। इस तरह से रोग जो मुक्त करने के लिए हमारे पूरे विश्व में सात अप्रैल को स्वास्थ्य दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। रोग किसे कहते हैं? कि जो हमारे शरीर की क्रियाओं को, उसकी संरचना को सामान्य रूप से स्वास्थ्य में बिगाड़ता है, बिगड़ता है, या फिर जो हमारी जो क्रियात्मक जो क्रियाएं हैं, जैसे कि दिन प्रति, जैसे हमारे जो प्रणालियां हैं कि हम सुबह उठ के क्या करते हैं, नहीं करते हैं, तो वो जो क्रियाएं हैं उसमें क्या करती है, बाधा उत्पन्न होती है। तो बाधा जो उत्पन्न करते हैं उसको हम लोग क्या कहेंगे? रोग कहते हैं, ठीक है।
तो जो मानव शरीर में रोग उत्पन्न करने वाले, हम लोग जानते हैं ना कि मानव शरीर में जितने भी रोग, मानव शरीर कहिए या फिर एनिमल्स कहिए, जो भी कहिए, जब तक कोई बाहर से कोई चीज़ आकर हमारे शरीर में हमला नहीं करता है, वो हम उसे रोग, हम उससे रोग नहीं, मतलब हमारे शरीर में रोग नहीं उत्पन्न हो सकता है। तो बाहर से जो सूक्ष्म जीव आते हैं, जिसको माइक्रोब्स कहा जाता है, पैथोजन कहा जाता है, चाहे वो सांस के द्वारा आए, चाहे वो किसी के संपर्क में आने से आए, ठीक है, तो उन सब चीज़ों को ही सूक्ष्म जीव कहा जाता है। वे जीव क्या करते हैं, वे जीव क्या करते हैं कि आपके शरीर में जाकर दूसरे जीवों या फिर दूसरे जीवों के ऊपर आश्रित रहते हैं, अपनी एक लाइफ साइकिल वहाँ पूरी करते हैं, एक लाइफ साइकिल आपके अंदर पूरी करते हैं। तो उन सब जीवों को परजीवी कहा जाता है। लाइक फॉर एग्जांपल मलेरिया का ले लेते हैं कि वो अपना आधा साइकिल पूरा करता है कहाँ पर, मादा एनोफिलीज मच्छर के, जहाँ पर उसका जो ओभम होता है उसी के आसपास में वो वो अपना अपने आप को वो बढ़ाते रहता है और धीरे धीरे क्या करता है कि वो ब्लड के ज़रिए आके फिर वो ला, लार में आता है और फिर वो कहाँ किसी ऐसे व्यक्ति को काटता है जो स्वस्थ हो, और उसके बाद काटने के बाद वो अपना जो यदि मच्छर बाइट करता है, मॉस्किटो बाइट के दौरान वो लार के द्वारा वो मलेरिया का जो वायरस है वो पहुँच जाता है जिस किसी स्वस्थ व्यक्ति में। वहाँ पर वो क्या करता है कि अपना जो पूरा जो लाइफ साइकिल है, जो जिसके कारण वो अपना वृद्धि करता है, तो वो अपना पूरा लाइफ साइकिल वहाँ पर जाकर कंप्लीट करता है। उनके वृद्धि करने की संख्या के कारण ही जब वो मिलियंस में वृद्धि हो जाते हैं, मिलियंस में समझिए कि कोई आपके शरीर में दो चार गए या दस बारह गए या कहिए कि थाउजेंड गए, वहाँ जाकर वो मिलियंस की मिलियंस संख्या बढ़ा लेते हैं और वो हमारे रेड ब्लड सेल को खाते रहते हैं, जिसके कारण शरीर में बहुत तरह की बीमारियाँ उत्पन्न हो जाती हैं। तो उसके जो सिम्टम्स होते हैं वो समझ में आते हैं, जैसे अभी समझ में आएगा यहाँ जो दी, दिया जा रहा है नीचे जो स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा है कि डायरिया किस तरह से कौन, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, मलेरिया क्या सिम्टम्स होते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को जो अपना पूरा साइकिल दूसरे किसी पर जाकर पर पूरा करते हैं, पोषण लेते हैं, अपना जीवन वृद्धि करते हैं, तो उसको हम लोग पैरासाइट्स कहा जाता है, परजीवी कहा जाता है। आप परजीवी चूँकि हमारे शरीर में, हमारे इन्वायरमेंट में बहुत सारे हैं और वो हमारे शरीर पर कब हमला करते हैं हमें पता नहीं चलता है। तो जो माइक्रो माइक्रोस्कोप होते हैं उनसे काफ़ी स्ट्रॉन्ग माइक्रोस्कोप से वो हमें दिखाई देंगे, जो मिट्टी में रहते हैं, जल में रहते हैं, वायु में रहते हैं। और वो जैसे कि आपने सुना होगा कि कि कुछ ऐसे भी होते हैं जो एयरबोर्न होते हैं, ठीक है, एयर में ही रहते हैं। जैसे कि हम लोग कहते हैं ना कि स्नीजिंग के दौरान, यानी जब आपको छींकें आ रही हैं तो आप अपने मुंह पर रुमाल या कपड़ा रख लीजिए, ताकि जो छींके के दौरान जो एयर में जो फैलेगा वो बैक्टीरिया या वायरस, वो किसी दूसरे के एयर संपर्क में आने से सांस के द्वारा किसी दूसरे के शरीर में ना जाए, ठीक है। तो हम इसको अपने आप से रोक सकते हैं। तो ये जो बैक्टीरिया वायरस होते हैं ये हमारे एयर में भी होते हैं, मिट्टी में भी होते हैं, जल में भी होते हैं। इनके समूह को ही क्या कहा जाता है, माइक्रोब्स कहा जाता है। जैसे कि जीवाणु हुआ, प्रोटोजोआ हुआ, फंगी हुआ, माइक्रोप्लाज्मा, स्पाइरोकिटा, ये सब माइक्रो माइक्रोब्स जो जितने होते हैं वो परजीवी होते हैं और मृतोपजीवी भी हो सकते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में जानेंगे कि रोग कितने प्रकार के होते हैं। हम लोग जानते हैं ना कि रोग, जैसे कि रोग किसको कहा जाता है, आ, बताया ना आपको कि जो शरीर की क्रियात्मक चीज़ों को अनियमित कर दे उसे रोग कहा जाता है। तो रोग कितने प्रकार के होते हैं, जैसे कि बहुत सारे किसी विशेष क्षेत्र में जब कोई रोग संक्रमण तेजी से फैलता है तो उसको हम लोग कहते हैं किसी विशेष क्षेत्र में, उसको हम लोग इंडेमिक कहते हैं। विस्तृत क्षेत्र में फैलता है महामारी के रूप में, जैसे कि एपिडेमिक, जैसे कि कोरोना, और नहीं कोरोना नहीं, सॉरी, कलरा वगैरह हुआ था। और विश्वव्यापी जो रोग होता है यदि, तो उसको हम लोग पैंडेमिक कहते हैं, जैसे कि कोरोना, ठीक है। और किसी किसी को होने वाले रोग को एस्पायरोटिक कहा जाता है। तो एक बार फिर से समझ लीजिए, किसी विशेष क्षेत्र में हो हम्म तो उसको हम लोग कहेंगे एंडेमिक। विशिष्ट विस्तृत क्षेत्र में हो और संक्रमण होने वाले महामारी को एपिडेमिक कहा जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि कॉलेरा हुआ, कॉलेरा हुआ, ये सब क्या हुआ कि वो बाहर जाके लोग अपना शौच करते थे, जिसके कारण एक व्यक्ति से संपर्क में बहुत सारे आए और उसके बाद से बहुत एक एरिए में ही वो चीज़ कॉलेरा का इफ़ेक्ट देखा गया था। और जिस रोग के कारण विश्वव्यापी विश्व प्रभावित हो उसको हम लोग पेंडेमिक कहा जाता है। और किसी एक में होता है, किसी किसी में होता है, तो उसको हम लोग एस्पायरोटिक कहा जाता है, ठीक है। तो इसके अलावा जो संक्रामक होते हैं, असंक्रामक होते हैं, जल तथा भोजन से होने वाले जो रोग और होते हैं, उनसे जीवाणु विषाणु ये सब भी रोग उत्पन्न करने वाले होते हैं। तो असंक्रामक रोग किसको होता है? असंक्रामक रोग में बहुत सारे ऐसे रोग आते हैं, जैसे कि डायबिटीज़ आता है। डायबिटीज़ क्या करता है, किसी दूसरे के संपर्क में नहीं आने से होता है, टच टू टच नहीं होता है, ये एयरबोर्न नहीं होता है, ये हमारे शरीर की खुद की कमी के कारण होता है। तो इसका इसका कोई रोगाणु नहीं होता, ठीक है। असंक्रामक रोग का, जैसे आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, असंक्रामक रोग का कोई जीवाणु नहीं होता, यहाँ पर दिख रहा है। और और संक्रामक असंक्रामक रोग में आते हैं जैसे कि ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में स्पर्श या किसी अन्य विधि से द्वारा ये संचारित भी नहीं होता, यानी फैलता भी नहीं है। जैसे कि डायबिटीज हुआ, कलर ब्लाइंडनेस हुआ, हार्ट अटैक हुआ, बेरी बेरी हुआ, ये सब आपके शरीर में जब कमी हो तब ये इस तरह के रोग हो सकते हैं। संक्रामक रोग क्या हुआ, इन रोगों के रोगाणु जर्म्स होते हैं जो किसी की भी तरह से स्वस्थ मनुष्य के शरीर में रोग उत्पन्न करते हैं, जिससे कि मनुष्य क्या हो जाता है, रोगाग्रस्त हो जाते हैं, उनको रोग हो जाते हैं। इन रोगों के कारक को पैथोजेंस भी कहा जाता है। एक रोगी, एक स्वस्थ, एक रोगी व्यक्ति स्वस्थ व्यक्ति के संपर्क में आने से उनको इन्फेक्शन हो जाता है। जैसे कि कहा जाता है ना, स्मॉल पॉक्स वगैरह हुआ तो ये सब स्मॉल पॉक्स हुआ या फिर बड़े पॉक्स जो होते हैं, कहा जाता है कि उस व्यक्ति को अलग रखो। जिस तरह की डेंगू वगैरह हुआ, कहा जाता है कि उस व्यक्ति को अलग रखो कुछ दिन के लिए। क्यों? क्योंकि उनके संपर्क में आने से बाकियों को भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। तो एक संक्रामक रोग संक्रमण के तुरंत बाद भी जैसे बहुत सारे ऐसे लक्षण होते हैं जो तुरंत से प्रकट नहीं होते, ठीक है। आप किसी पर्टिकुलर एरिया में गए, ठीक है, वहाँ आपको नहीं पता है कि यहाँ पर क्या चल रहा है, यहाँ पर किस तरह के वायरस बैक्टीरिया का ज़्यादा हमला है, हमें नहीं पता। हम गए वहाँ पर, वहाँ हमारे सांस के द्वारा टच टू टच किसी भी तरह से हमारे शरीर में वो प्रवेश कर गया। कौन प्रवेश कर गया? पैथोजन प्रवेश कर गया। पैथोजन प्रवेश करने के बाद हमें तुरंत से पता नहीं चलता है, क्योंकि हमारा शरीर उससे पहले क्या करता है, हम जानते हैं ना कि जब हमारे शरीर में कोई बाहर से पैथोजन आता है तो हमारा शरीर क्या करता है, उससे लड़ने के लिए खुद पहले एक्टिव रहता है, अपने सैनिक को तैयार करके रखता है एंटीबॉडी के रूप में। लेकिन जब तक वो अब शरीर क्या करता है कि लड़ते रहता है, लड़ते रहता है, लेकिन वो हमारी जो खुद की नेचुरल है वो एक ही तरह का एंटीबायोटिक एंटीबॉडी बनाती है। तो वो क्या करते हैं कि जो अलग तरह के जो सैनिक, अलग तरह के जो पैथोजन होते हैं वो जीत जाते हैं और हमारा शरीर रोगग्रस्त हो जाता है। ये सिंपल लैंग्वेज है इस तरह के समझने में। तो ये तुरंत प्रकट नहीं होता है क्योंकि हमारा शरीर इससे लड़ रहा होता है। कुछ समय गुजरने के बाद, कुछ घंटे गुजरने के बाद, कुछ दिन गुजरने के बाद ये प्रकट होता है, जिनको इंक्यूबेशन पीरियड भी कहा जाता है। असंक्रामक रोग कौन कौन सा हो सकता है? कलरा हुआ, चेचक हुआ, मलेरिया हुआ, पेचिश हुआ, इस तरह के रोगों को संक्रामक रोग कहा जाता है। यहाँ स्क्रीन पे आपको बहुत सारे रोग के लक्षण दे रहे हैं, संचरण उनको किस तरह से वो फैलते हैं, ट्रांसमिट करते हैं, उनके सिम्टम्स क्या हैं, उनकी प्रकृति क्या है और उनका औषधि <clears throat> कितने दिन से कितने दिन तक चलाया जाता है, ये भी दिया गया है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। जो फर्स्ट जो रोग है डायरिया। डायरिया एक जीवाणु शिगेला के कारण होता है, ठीक है। इसके ये किस तरह से फैलता है? डायरिया फैलता है मक्खियों के द्वारा, जो ये लोग गंदे साग सब्जियों पर बैठे रहते हैं और उसके बाद इनके इनके कारण ये संक्रामक, ये जो वाहक होती हैं, क्या होती हैं, इस जीवाणु का वाहक होती हैं मक्खियाँ, ठीक है। बच्चों में ये होने वाला एक पेचिश रोग है जिसे बार बार लूज मोशन होता है, आंतों में दर्द होता है और हल्का बुखार भी आ जाता है। ये बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस होता है, ठीक है। उसके बाद आता है ट्यूबरकुलोसिस। ट्यूबरकुलोसिस एक जीवाणु कारक क्या है, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जिसका नाम है। इसकी दवाइयाँ चल सकती हैं, दो से दस सप्ताह भी चल सकती हैं, ठीक है।
तो इसमें क्या होता है कि ट्यूबरकुलोसिस में ये संक्रामक रोग है, इसमें लगातार खांसी आती है, दोपहर के बाद बुखार भी रह सकता है और म्यूकस के साथ साथ इसमें थोड़ा सा रक्त भी आ सकता है, ब्लड भी आ सकता है। वजन कम होता है, थकान हो जाती है, आलस्य, छाती में दर्द या श्वास लेने में तकलीफ और बेचैनी होती है। ये भी मक्खियों के द्वारा या वो स्पटम के द्वारा बैठने पर या उनका भक्षण करने से, धूल कणों से होकर रोगी के द्वारा व्यक्ति में, रोगी व्यक्ति के द्वारा ये संचारित होता है एंड ट्रांसमिट होते रहता है। उसके बाद आता है मलेरिया। मलेरिया कैसे होता है? मलेरिया एक प्रोटोजोआ है, प्रोटोजोआ, ठीक है। यहाँ पर आपने देखा एक जीवाणु है, यहाँ पर एक देखना बैक्टीरिया है जो सिजला बैक्टीरिया मैंने बोला। उसके बाद एक ट्यूबरकुलोसिस का भी एक बैक्टीरिया है और ये जो है वो क्या है, ये प्रोटोजोआ है। तो मलेरिया कारक एक प्रोटोजोआ प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के कारण होता है मलेरिया रोग, मलेरिया। और इसका जो, जो एक से तीन सप्ताह तक इसकी, इसमें पता चलता है, एक से तीन सप्ताह के बीच में भी पता भी चल सकता है। और इसकी प्रकृति क्या होती है, इन्फेक्शियस होता है। इसमें इसके सिम्टम्स क्या, उसके लक्षण क्या हो सकते हैं? जाड़ा या कपकपी के साथ तेज़ बुखार आना, संपूर्ण शरीर तथा सिर में बहुत ज़्यादा दर्द रहना, पसीने के बाद ही रोगी को आराम मिलता है। तो ये किसके कारण होता है, इसको ट्रांसमिट कौन करता है? तो जैसे मैंने बताया कि मादा एनोफिलीज मच्छर जब किसी रोगी व्यक्ति के शरीर से रक्त चूसकर किसी स्वस्थ स्वस्थ व्यक्ति के शरीर को में डालती है या रक्त चूसती है, तो उस समय ये लार के द्वारा, सलाइवा के द्वारा ये प्रोटोजोआ रक्त में चला जाता है और वहीं पर ये अपने संख्या में वृद्धि करते हैं। उसके बाद आता है डिप्थेरिया। डिप्थेरिया एक जीवाणु है, इसको कैरिनोबैक्टीरियम डिप्थेरी का नाम दिया गया है इस जीवाणु को, और ये बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस भी होता है। इसमें गले में सूजन, त्वचा में अल्सर, तेज़ बुखार, गला के अंदर लाल लाल चकत्ता हो जाता है और ये प्रायः छोटे बच्चों को ही होने वाला रोग है। रोगी व्यक्ति के खांसी के साथ निकली जो संक्रमित जो बूंदें होती हैं, स्नीजिंग के द्वारा, छींके के द्वारा, इसके द्वारा इस रोग का ट्रांसमिशन होता है। उसके बाद आता है निमोनिया। निमोनिया एक कारक जीवाणु, ये भी एक जीवाणु है, बैक्टीरिया है, जिसको डिप्लोकॉकस न्यू न्यूमोनी कहा जाता है, ठीक है। सब जीवाणुओं का नाम दिया गया है तो ये याद रखिएगा आप लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। निमोनिया का कौन सा ऐसा जीवाणु, उसका क्या नाम है, तो ये भी आ सकता है एग्जाम में। तो इसका नाम है डिप्लोकॉकस न्यूमोनी। ये बहुत इन्फेक्शियस होता है, ये फेफड़ों में सूजन हो जाता है, इन्फ्लेमेशन, ठीक है। तेज़ बुखार, सांस लेने में तकलीफ और आलस्य और थकान रहता है। ये प्रायः क्या होता है, संपर्क के द्वारा भी इस रोग का संचरण हो सकता है।
इस निमोनिया प्रायः ज़्यादातर छोटे बच्चों को ही होता है, वन टू थ्री इयर्स पर यदि बड़े को होना हो जाए ना तो ये इससे बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि छोटे बच्चों के वैक्सीन चला दिए जाते हैं, जब बड़े हम लोग हो जाते हैं तो वैक्सीन हमारी नहीं चलाई जाती है। तो निमोनिया को काफ़ी ज़्यादा ये डेंजरस होता है। उसके बाद आता है टिटनेस कारक एक जीवाणु, टिटनेस। टिटनेस का जीवाणु का नाम है क्लास्ट्रीडियम टीटे टीटेनी, ठीक है। और ये भी एक नॉन इन्फेक्शियस है, इससे इसमें आ, ये अपने आप ही होता है, ठीक है। इसमें बंद जबड़ा, इसको लॉक जॉ भी कहा जाता है। एग्जाम में आए कि लॉक जॉ किसको कहा जाता है तो आप इसका नाम लिख सकते हैं टिटनेस को। इसमें क्या होता है कि जब ये टिटनेस हो जाता है ना किसी को, तो वो रोगी के जो उसका मुंह जो होता है वो कास कर खा, उसका जबड़ा बहुत कस के बंद हो जाता है और अंत में उसकी मृत्यु हो जाती है। इसमें गहरे घाव या त्वचा के कटने या छिलने पर जीवाणु के शरीर में प्रवेश हो जाता है, यानी ट्रांसमिट हो जाता है। ये जीवाणु कहाँ रहते हैं, इसलिए हमें कहा जाता है कि यदि कोई ऐसा जो घाव है, ठीक है, और कहीं पर कुछ ऐसा ये कटना छिलना हुआ तो आप तुरंत से टिटनेस का इंजेक्शन ले लीजिए। क्यों ले लीजिए? क्योंकि 24 घंटे या 48 घंटे के बाद लेने से ये बहुत ज़्यादा वो जो जीवाणु है वो आपके शरीर में प्रवेश कर चुका होगा। ये घोड़े और गाय भैंस के गोबर में ये इसके जीवाणु होते हैं। ध्यान रखिएगा कि ये घोड़े और गाय भैंस के गोबर में या काउडंग्स में इसके जीवाणु रहते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है डेंगू। डेंगू क्या है? एक प्रकार का विषाणु है। अभी हमने प्रोटोजोआ देखा और बैक्टीरिया देखा। विषाणु, विषाणु यानी कि वायरस। वायरस क्या है? सजीव और निर्जीव दोनों के बीच की कड़ी है। वायरस कभी ख़त्म नहीं हो सकता है। ये आपको लगता है कि हाँ ये ख़त्म हो गया है, पर जनरली ये ख़त्म नहीं होता है। तो वायरस एक कंडीशन में ही वो लोग शरीर के भीतर रहते हैं, ठीक है, या फिर बाहर में रहते हैं, किसी के माध्यम से ही जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है वायरस। संक्रामक, ये काफ़ी ज़्यादा संक्रामक होते हैं। इसमें डेंगू, डेंगू का लक्षण क्या है? तेज़ बुखार, उल्टियाँ, और जो हमारा जो तंत्रिका तंत्र होता है ना, हमारा स्पाइनल कॉर्ड, उससे ज़्यादा काफ़ी प्रभावित होता है। इसमें बेचैनी होती है और मस्तिष्क का कार्य बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है। क्योंकि हमारा जो स्पाइनल कॉर्ड है वो कहाँ जा रहा है? मस्तिष्क को जा रहा है, तो वहाँ पर मस्तिष्क में सूजन भी हो सकता है और काफ़ी ज़्यादा दर्द भी हो सकता है। ये एडिस जाति के मच्छरों के द्वारा, ये भी ध्यान दीजिएगा कि ये मादा एनोफिलीज मलेरिया और डेंगू किसके कारण? एडिस जाति के मच्छरों के द्वारा रोगी व्यक्ति के शरीर में, रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में काटने से ये ट्रांसमिट होते हैं।
ठीक है। उसके बाद आता है हेपेटाइटिस ए और बी। ये भी एक प्रकार का विषाणु होता है, वायरस होता है और ये ये भी इन्फेक्शियस होता है। इसमें क्या होती है, भूख की कमी होती है, शरीर मिचली आना मतलब उल्टियाँ आनी होती है, शरीर का वजन घटने लगता है, थकावट होता है, सिर में दर्द, गला बैठ जाता है, स्वर विकृत हो जाता है, यानी कि जो हम लोग बोल रहे हैं वो साफ साफ आवाज़ नहीं आती है। पीलिया का लक्षण, जिसको पीलिया का पीलिया का लक्षण कहा जाता है, और पीला पेशाब भी होता है, संधियों में वात हो जाता है, मतलब संधियों में दर्द, जहाँ पे जॉइंट्स होता है ना वहाँ पर दर्द होता है। यकृत का आकार बढ़ जाता है, यानी हमारे लीवर का साइज भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यकृत में जलन होता है, लीवर में काफ़ी जलन होता है और अंत में क्या होता है कि रोगी की मृत्यु हो जाती है। हेपेटाइटिस रोग से रोग पीड़ित रोगी के रक्त में या फिर ये आ, वो इस तरह से ट्रांसमिट कैसे होता है, रोगी व्यक्ति की सुई, ब्लेड, थूक या लार के द्वारा फैलता है। रोगी माता के, यदि रोगी माँ हो तो उसके गर्भ में स्थित बच्चे को भी यह रोग हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग आते हैं एड्स। एड्स एड्स जो रोग होता है, ये रोग का जो कारक होता है, एक प्रकार का ये भी एक विषाणु है जिसको वायरस कहा जाता है। ये एचआईवी वायरस के कारण ये रोग हो सकता होता है। ये ये बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस होता है। रक्त में एचआईवी जो वायरस होता है वो उपस्थिति के कारण एड्स के रोगी अन्य किसी रोगी के संपर्क में आते हैं तो वो तीन वर्ष के अंदर ही मर जाते हैं। फर्स्ट स्टेज में, सेकंड स्टेज में इसका सब स्टेजेस होते हैं। तो एड्स का अभी तक एट प्रेजेंट तक कोई ऐसा वैक्सीन या ये नहीं निकला है, बस थोड़ी सी प्रिकॉशन और रख के कारण रखा जाता है, पर जनरली तो अभी एड्स का नहीं ही निकला है। और ये लसिकाओं के गांठों में सूजन, बुखार, रात में बहुत पसीना आना, शरीर का वजन घटते रहना और जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो एड्स के कारण समाप्त हो जाती है। ये किसके कारण होता है? ये आ, रोगी व्यक्ति जो होते हैं उनके कारण हो सकता है। जो जिस व्यक्ति का रोग हुआ है, एड्स रोग हुआ है, वो पता नहीं चलता है। और एकाधिक से अधिक यौन संपर्क से भी हो सकता है। और जो रोग के प्रयुक्त जो सुइयाँ होती हैं, जो इंजेक्शन होती हैं, वो यदि किसी रोगी के शरीर में इंजेक्ट किया गया है, फिर वो फिर किसी दूसरे का शरीर में इंजेक्ट किया जा रहा है स्वस्थ व्यक्ति का, तो उससे भी वो एड्स हो जाता है। तो आजकल हमारे गवर्नमेंट काफ़ी सचेत हो गई है, ठीक है। इस तरह के जो पहले इंजेक्शन, एक ही इंजेक्शन से बहुतों को दिया जाता था, पर अभी गवर्नमेंट ने भी बहुत ज़्यादा इसके बारे में सचेतता दिखाई है और अलग-अलग हर एक बार अलग नए इंजेक्शन का प्रयोग किया जा रहा है। तो हम भी इस बात का ध्यान रखें कि किस कारण से हमारा कौन सा रोग हो रहा है और इससे हम कैसे बचें। तो पहले थोड़ी सी जानकारी लीजिए, पढ़िए, सीखिए, ठीक है। उसके बाद फिर और जो भी आप पढ़ते हैं उसको आप शेयर करिए, मतलब डिस्कशन करिए फैमिली मेम्बर्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ। इससे क्या होता है कि साइंस को याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपने जो भी पढ़ा ना उसको आप किसी किसी दूसरे व्यक्ति को बताइए, इवन अपने पेरेंट्स को बताइए, अपने फ्रेंड्स को बताइए, वहाँ डिस्कशन करिए। इससे क्या होगा कि आपकी मेमोरी भी थोड़ी स्ट्रांग होती रहेगी और आपको याद भी हो जाएगा, ठीक है। तो फिर चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम लोग। नेक्स्ट वीडियो है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वास 4.1 का, जल्दी ही मिलेंगे। Okay, keep watching, bye bye, thank you.